बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो mayawati ने बुधवार को पार्टी प्रत्याशियों के समर्थन में madhya pradesh के सतना में सभा की। सतना के बीटीआई मैदान में mayawati ने बीएसपी को वोट करने की अपील की। उन्होंने कहा, madhya pradesh में पूरी ताकत, तैयारी और दमदारी से बीएसपी चुनाव लड़ रही है। mayawati को सुनने बड़ी संख्या में लोग पहुंचे। मैदान में खड़े होने तक जगह नहीं बच पाई। दावा किया जा रहा है कि करीब 30,000 कार्यकर्ता और जनता मौजूद थी। वहीं सभा को संबोधित करते हुए mayawati ने कहा, केंद्र और प्रदेश में अलग अलग दलों की सत्ता रही है, लेकिन किसी भी दल ने सर्व समाज, गरीब आदिवासियों, किसानों और छोटे व्यापारियों का विकास नहीं किया। mayawati ने कहा, खासकर दलितों, आदिवासियों और अन्य पिछड़े वर्ग के लोगों को यह बताना जरूरी है कि बाबा साहेब के प्रयासों से लाभ मिला है। बसपा देश की एकमात्र ऐसी पार्टी है जो धनी लोगों की मदद से नहीं बल्कि अपने पार्टी कार्यकर्ताओं की मदद से चुनाव लड़ती है, ताकि वह सर्वहित की बात कर सके। इसी के दम पर बसपा ने यूपी में 4 बार सरकार बनाई। Congress और BJP ने भी कभी भी आरक्षण का कोटा पूरा नहीं किया। यही स्थिति madhya pradesh में भी देखने को मिल रही है। यहां तक कि निजी क्षेत्र में सरकार आरक्षण पर ध्यान ना देकर काम कर रही है। इससे दलित, आदिवासी और अन्य पिछड़ा वर्ग को भी काफी नुकसान हो रहा है। मंडल कमीशन के अनुरूप लाभ नहीं मिल रहा है। उन्होंने कहा, हमने वीपी सिंह की सरकार मंडल कमीशन की सिफारिश लागू करने की शर्त पर समर्थन दिया था। वीपी सिंह ने हमारी बात मानी और मंडल कमीशन लागू कर बाबा साहेब को भारत रत्न दिया। बीटी मैदान में सभा को संबोधित करते हुए बसपा प्रमुख mayawati ने कहा, आपकी पार्टी madhya pradesh के चुनाव में पूरी ताकत, तैयारी और दमदारी से लड़ रही है। हमारा किसी से कोई समझौता नहीं है। इस सभा में सतना जिले की 7 विधानसभा सीटों से प्रत्याशी शामिल हुए हैं। इन सीटों पर बसपा के टिकट पर सतना से रत्नाकर चतुर्वेदी शिवा, नागांव से यादवेंद्र सिंह, चित्रकूट से सुभाष शर्मा डोली, रैगांव से देवराज अहिरवार, रामपुर से मणिराज पटेल, अमरपाटन से छंगेलाल कोल और मैहर से वीरेंद्र कुशवाहा चुनाव लड़ रहे हैं।